हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप? I hope आप सब स्वस्थ और मस्त होंगे। फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का स्वागत है मेरे YouTube channel Annapurna Shakti official में। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को एक वीडियो बना के दिखाऊंगी कि कम प्रोडक्ट में, कम चीज़ों में मेकअप कैसे करते हैं। क्योंकि वैसे देखा जाए तो नेचुरल में ज़्यादा मेकअप तो यूज़ नहीं करती हूँ, तो नेचुरल फेस ही मुझे ज़्यादा सही लगता है और मैं नेचुरल रहना ही पसंद करती हूँ। तो मैं भी इसलिए ज़्यादातर लाइट मेकअप ही यूज करती हूँ। तो मैं आप लोगों के सामने अब नेचुरल मेकअप करके दिखाऊंगी, थोड़ा कम प्रोडक्ट में और छोटे मोटे घर पे ही जो प्रोडक्ट होते हैं उन्हीं से ही। वैसे तो सुंदर दिखने के लिए सभी लोग मेकअप का यूज करते हैं, बहुत सारे चीज़ें होती हैं मेकअप में। तो देखा जाए तो सभी लोग सुंदर होते हैं, भगवान ने जैसे बनाया हम सुंदर हैं। बस सुंदर दिखने के लिए ना थोड़ा कॉन्फिडेंस होना चाहिए। कॉन्फिडेंस अगर हमारे अंदर है तो हम सुंदर हैं और हम सुंदर दिखेंगे। कॉन्फिडेंस अपना कभी नहीं खोना चाहिए। तो चलिए मैं सबसे पहले अपना फेस को वॉश कर लेती हूँ। फेस वॉश करने के बाद, फेस को क्लीन करने के बाद मैं फिर मेकअप करके आपको दिखाऊंगी।
ये फेस वॉश है जो मैं यूज करती हूँ। ये है बायोटेक कंपनी का papaya deep clean face wash जो मैं यूज करती हूँ। आप जो भी फेस वॉश यूज करते हैं आप उससे अपना फेस वॉश कर लीजिए। और चलिए देखिए, मैंने अपना फेस वॉश कर लिया है और अच्छे से क्लीन कर लिया है। फेस को क्लीन करने के बाद फेस पे मॉइस्चराइजिंग क्रीम लगाना मत भूलिएगा। मॉइस्चराइजिंग क्रीम लगाने से फेस में रूखापन नहीं होता है, ड्राइनेस नहीं होती है। तो चलिए मैं अपने फेस पे लगा लेती हूँ। मेरे मैं वैसे जो मैं क्रीम यूज करती हूँ वो है मामा अर्थ की vitamin C daily glow face cream. Vitamin C daily glow face cream. आप लोग जो भी क्रीम यूज करते हैं अपने स्किन टोन के अकॉर्डिंग, स्किन के अकॉर्डिंग, वो आप अपने फेस पे अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए मैं अपने फेस पे क्रीम लगा देती हूँ। और एक क्रीम ना उंगलियों की सहायता से, उंगलियों की सहायता से पूरे फेस पे अप्लाई कर लेना, पूरे फेस पे लगा लेना है इक्वली। और साथ साथ में नेक में भी लगा लेना है। नेक में भी जो फेस क्रीम अब हम फिर फेस फेस में अच्छे से अप्लाई कर लेना है, इस क्रीम को अच्छे से लगा लेना है।
ये देखिए क्रीम अच्छे से लग गई है मेरे फेस पे और गर्दन में भी लगा लीजिएगा, क्योंकि नेक पे लगाना ज़रूरी है। फेस और नेक दोनों में ही लगा लीजिएगा। तो मैंने क्रीम लगा लिया है अपने फेस पे। अब मैं अपने फेस पे प्राइमर लगाऊँगी।
अपने।
ये जो प्राइमर है ये मेरे फेस के अकॉर्डिंग, मेरे स्किन टोन के अकॉर्डिंग इसका शेड है, जो कि एन टू ट्वेंटी है। तो ये मेरे कलर के अकॉर्डिंग है। आप अपने कलर के अकॉर्डिंग जो भी आपका शेड हो उसी के अकॉर्डिंग ही प्राइमर यूज कीजिएगा। तो ये लैक्मे का है और चलिए मैं अपने फेस पे लगा लेती हूँ इसको। तो इसको भी ऐसे ही अपने हाथों की सहायता से ही टिप टिप करके लगाना है पूरे फेस में। ये देखिए अच्छे से लगाना है। और हाँ, गले पे लगाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, गले पे भी लगाना है। ये देखिए गले में तो ज़रूर लगाना है, गले में और, और फेस पे इक्वली लगाना है, क्योंकि कभी कई बारी होता है ना कि हम फेस पे तो मेकअप कर लेते हैं लेकिन गले में करना भूल जाते हैं, जिसकी वजह से मेरा ग, हमारे नेक और फेस का कलर मैच नहीं करता है, फिर वो फिर ना अजीब दिखने लगता है। इसीलिए हमें फेस पे जो भी मेकअप फेस पे करते हैं, जो भी क्रीम, फाउंडेशन या पाउडर जो भी फेस पे लगाते हैं ना, उसको गले में भी गर्दन में भी लगाना चाहिए, तभी गर्दन और फेस एक जैसे दिखेगा, दोनों का कलर एक जैसे दिखेगा। चलिए मैं अपने फेस पे लगा ले रही हूँ और अच्छे से लगाइएगा कि कहीं भी छूटे ना। तो देख सकते हैं आप, मैंने फाउंडेशन लगा लिया है अपने फेस पे। अब नेक्स्ट पाउडर लगाना है। पाउडर आपके पास जो भी पाउडर हो आप वो लगा सकते हैं। मेरे पास ये पाउडर है इसलिए मैं इसको लगा रही हूँ। आपके पास जो भी पाउडर आप लगाते हो आप वो लगा सकते हैं। तो चलिए फेस पे पाउडर लगा लेती हूँ। ये वाइट टोन का पाउडर है, इसको भी अपने हाथों की सहायता से ही लगाएंगे।
और गले में लगाना तो बिल्कुल भी नहीं भूलना है। तो मैंने पाउडर को अच्छे तरीके से अपने फेस और नेक पे लगा लिया है। अब आप लोग देख सकते हैं मेरी आईब्रो बहुत बहुत ही पतली है, बहुत ही हल्की है। तो आईब्रो पेंसिल अगर आपके पास ना हो तो आप जो काजल लगाते हैं ना, काजल से भी आईब्रो में हल्का हल्का आईब्रो पेंसिल की तरह लगा सकते हैं, वो आईब्रो पेंसिल का काम कर जाएगा। बस ध्यान देना है कि थोड़ा हल्के हाथों से इसको यूज करना है, क्योंकि ये थोड़ा सा डार्क होता है और बहुत ही सॉफ्ट होता है। अगर हमने ज़्यादा लगा दिया इसको तो ना फिर वो फिर अजीब दिखने लगेगा, काला, कहीं काला ज़्यादा दिखने लगेगा, कहीं कम दिखने लगेगा। तो इसलिए इसको हल्के हाथों से ही लगाना है। तो ये जो काजल है ये आईब्रो पेंसिल का भी काम कर जाएगा और ये आईलाइनर का भी काम कर जाएगा। अगर आप, अगर हाँ, बस अगर तो कहीं पे हल्का फुल्का ज़्यादा और कम लग गया हो तो आप ऐसे उंगली के हेल्प से आप उसको ऐसे बराबर कर सकते हैं। ये आप शेप बनाते हुए लास्ट तक लगा लीजिए। ये देखिए मैंने लगा लिया है अच्छे से। अब देखिए आईब्रो इस, इससे आईब्रो हल थोड़ी घनी दिखने लगती है। जिनको, जिनकी आईब्रो घनी है तो फिर कोई बात नहीं, लेकिन जिनकी घनी नहीं है आप काजल से भी इसको कर सकते हैं।
तो ऐसे आप इस पेंसिल की सहायता से आप अपनी आईब्रो को सेट कर सकते हैं और इससे आईलाइनर भी लगा सकते हैं। तो तो सबसे पहले हम आई शेडो लगा लेते हैं, उसके बाद हम आईलाइनर लगाएंगे। तो आई शेडो हम लिपस्टिक के सहायता से, लिपस्टिक से लगाएंगे आई शेडो। तो आपके पास जो भी लिपस्टिक हो आप उससे लगा लीजिएगा। तो मैं रेड कलर ले रही हूँ। तो ये उंगलियों की सहायता से हम लगाएंगे, थोड़ा सा हल्के से ही लीजिएगा और उंगलियों से हल्के हल्के से लगाइएगा।
आप लोग देख सकते हैं ना कि कितना अच्छा कलर आ रहा है आई शेडो का। तो आप लिपस्टिक से आई आई शेडो लगा सकते हैं। मैं आप लोग को बता दूँ, मुझे उतना बढ़िया मेकअप करना तो नहीं आता है, लेकिन जो भी आता है वो मैं आपको दिखा रही हूँ। तो आप ऐसे भी कर सकते हैं। ये देखिए, दोनों को अच्छे से मिला लेते हैं दोनों तरफ। तो मेरी, मेरा आई शेडो लग गया है। अब हम कहीं ज़्यादा और कम हो ना तो उसको कॉटन या हैंकी की हेल्प से आप हल्का सा रिमूव कर सकते हैं। तो मैंने अपना ऐसा सेट कर लिया है। अब नेक्स्ट क्या है, अब हम इसी लिपस्टिक से ही ब्लश भी लगाएंगे। तो ये देखिए मैंने फिंगर से ले लिया है। अब इसी से हल्का हल्का करके लगा लेंगे। जो लिपस्टिक है ये ब्लश और आई शेडो दोनों का काम करती है। तो हमें अपने हाथों की हेल्प से ही लगाना है। ये देखिए मैंने अच्छे से लगा लिया है और परफेक्ट लगा है। ये ऐसा नहीं है कि लिपस्टिक से लगाया है तो ज़्यादा कम या फिर वो देखने में और लगे, बहुत अच्छे से ही लगा है। तो नेक्स्ट लगाते हैं हम आईलाइनर। तो आईलाइनर भी हम काजल से ही लगाएंगे, क्योंकि कई बार हमारे पास होता है ना कि आईलाइनर नहीं होता है, तो जो काजल हमारे पास होता है ना वो आईलाइनर आईलाइनर का काम करता है। लेकिन हमें ये ध्यान देना है कि काजल सॉफ्ट होता है और काजल से ज़्यादा मोटा ना लग जाए, हल्के से पतला ही लगाना है।
अब दूसरी तरफ़ लगा लेते हैं ऐसे ही। आप लोग देख सकते हैं आईलाइनर लग गया है अच्छे से। ये देखिए। तो आप लोग को बता दूँ कि मुझे काजल लगाना बिल्कुल पसंद नहीं है। अगर आप लोगों को काजल लगाना पसंद है तो आप लोग ज़रूर लगाइएगा। इसके बाद आती है बारी लिपस्टिक की। तो लिपस्टिक तो हमारे पास है ही तो हम लिपस्टिक भी लगा लेते हैं। जिस लिपस्टिक से मैंने आई शेडो और ब्लश किया था, वो ब्लश लगाया था, वो इसी लिपस्टिक को हम होठों पर भी लगा लेते हैं। ये देखिए, बहुत ही कम चीज़ों से मैंने अपना मेकअप किया है और बिल्कुल परफेक्ट लुक आया है। आप देख सकते हैं, बिल्कुल परफेक्ट लुक आया है। तो अगर आप लोगों के पास भी इतना सामान ना हो मेकअप का सारा प्रोडक्ट ना हो तो आप लोग भी कम सामान से, कम चीज़ों से अपना मेकअप कर सकते हैं और बहुत ही ईज़िली तरीके से हो जाता है। तो अगर आप लोग मेरे वीडियो में नए हैं तो प्लीज़ मेरे वीडियो को, मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि जो भी मैं वीडियोज़ अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए और आप उसको देख सकें।